Dear students, I am Sandeep Tiwari, your science teacher. विज्ञान विषय के अंतर्गत मैं आपको भौतिक विज्ञान पढ़ाऊंगा। कल हमने पढ़ा था दर्पण तथा दर्पण के प्रकार। आज दर्पण से संबंधित कुछ परिभाषाओं के बारे में हम अध्ययन करेंगे। देखिए, सबसे पहले हमने चित्र दो बनाए हुए हैं, एक अवतल दर्पण का, एक उत्तल दर्पण का। हम दोनों दर्पणों को एक साथ लेकर के चल रहे हैं। अब इससे संबंधित कुछ परिभाषाओं के बारे में डायग्राम में देखिए, हमने मुख्य अक्ष बनाया है, वक्रता केंद्र बनाया है, वक्रता त्रिज्या, ध्रुव एंड सो ऑन। दर, सबसे पहले दर्पण का ध्रुव। गोली दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के मध्य बिंदु या केंद्र को ही दर्पण का ध्रुव कहते हैं। इसे कैपिटल पी से प्रदर्शित करते हैं। वक्रता केंद्र। गोली दर्पण कांच के जिस खोखले गोले का भाग होता है उस गोले के केंद्र को वक्रता केंद्र कहते हैं। इसे कैपिटल सी से प्रदर्शित करते हैं। यदि गोला है तो गोले का कहीं ना कहीं केंद्र होगा, वही केंद्र ही उस वक्रता, उस दर्पण का केंद्र भी कहलाता है या वक्रता केंद्र कहलाता है। वक्रता त्रिज्या। वक्रता केंद्र तथा दर्पण के ध्रुव तक की दूरी दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहलाती है। इसे कैपिटल आर से प्रदर्शित करते हैं। मुख्य अक्ष। गोली दर्पण के ध्रुव तथा वक्रता त्रिज्या आर से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं। ध्यान से देखिएगा, हमने डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट किया है। अभिलंब। गोली दर्पण के किसी बिंदु को वक्रता केंद्र से मिलाने वाली रेखा उस बिंदु पर अभिलंब होती है। दर्पण का द्वारक। गोली दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के व्यास को दर्पण का द्वारक एम वन एम टू कहते हैं। मुख्य फोकस। मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरणें दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती हैं अथवा मिलती हुई प्रतीत होती हैं उसे मुख्य फोकस कैपिटल एफ कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसमें ये दिया गया है कि मुख्य अक्ष के समांतर जिस बिंदु पर मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होती हैं, मिलती किस में है? अवतल दर्पण में। जैसा कि चित्र में आप ध्यान से देखिए कि प्रकाश किरणें आ रही हैं और वास्तव में दोनों जो है मुख्य अक्ष को काट रही हैं, तो वो बिंदु आपका मुख्य फोकस एफ कहलाता है। अब उत्तल दर्पण में देखिए, वास्तव में ये काट नहीं रही है, ये वापस जा रही हैं, लेकिन हम उसको डॉटेड लाइन पीछे की तरफ खींचते हैं तो मुख्य अक्ष को एफ बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं, वह बिंदु उत्तल दर्पण का मुख्य फोकस होता है। अब आती है बात फोकस दूरी की।
दर्पण के ध्रुव P और फोकस दूरी F के बीच की जो दूरी होती है वही दर्पण की मुख्य फोकस दूरी कहलाती है। इसे स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं। ध्यान दीजिएगा, मुख्य फोकस बिंदु को हम कैपिटल एफ से और फोकस दूरी को स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं।